हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे TGT PGT 2022 परीक्षा तिथि के संबंध में चयन बोर्ड की तरफ से जारी बयान की, उसके बाद बात करेंगे सीटेट 2022 आवेदन की और फाइनली बात करेंगे यदि आपके फॉर्म में गलती हो जाती है आवेदन में, चाहे कोई भी आप फॉर्म भर रहे हों, तो आप बड़ी समस्या में पड़ जाएंगे। डिस्कस करेंगे इन तीनों बिंदुओं पर, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना।
बात करेंगे दोस्तों सीटेट की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। सीटेट दिसंबर 2022 की यदि दोस्तों आप बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं पेपर वन का, तो स्टडी गाइड बुक आ चुका है जिसमें आपको सीटेट के सभी सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। यहाँ पर दोस्तों चार सॉल्व पेपर भी है, तीन हज़ार से अधिक व्याख्या सहित प्रश्न भी इसमें देखने को मिलेंगे और एनसीईआरटी के नवीन पैटर्न पर इस बुक को तैयार किया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सीटेट का स्टडी गाइड बुक के साथ चक्षु प्रकाशन का सीटेट का प्रैक्टिस सेट भी आ चुका है। तो यदि आप ये किताबें लेना चाहते हैं ऑनलाइन तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और यदि आपको ऑफलाइन ये किताबें लेनी है तो मार्केट में भी ये इजीली अवेलेबल हो जाते हैं।
तो दोस्तों आपको पता ही है कि कल के न्यूज़पेपर में एक खबर छपी हुई थी कि चार केंद्रों पर TGT PGT की परीक्षा होगी अमेठी ज़िले में, और इसमें यह भी लिखा गया था कि अगस्त में परीक्षा कराई जाएगी, इसकी तैयारी हो रही है। इसके बाद सोशल मीडिया पर छात्रों के बीच एक बहस छिड़ गई कि क्या अगस्त में परीक्षा हो सकती है, इतना जल्दी exam कैसे हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा छात्र परेशान हो गए। उसके बाद फाइनली कल देर शाम को 26 जुलाई को चयन बोर्ड ने ये नोटिस जारी करके बताया कि TGT PGT की परीक्षा अगस्त माह में नहीं होने जा रही है और एक दैनिक समाचार पत्र में जो प्रकाशित खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, यह पूर्णतः असत्य है एवं भ्रामक है। जैसे exam Date का ऐलान होगा ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस देखने को मिलेगी। ऑफिशियल वेबसाइट को छोड़कर किसी भी न्यूज़ पर आप विश्वास ना करें। इस संबंध में आप न्यूज़पेपर में भी खबर देख सकते हैं। TGT PGT परीक्षा की फर्जी सूचना वायरल हो रही है और अभी तक परीक्षा तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं चयन बोर्ड द्वारा ये कहा गया है कि TGT PGT की परीक्षा तिथि अभी तय नहीं हुई है। TGT PGT की परीक्षा तिथि चयन बोर्ड द्वारा अब तक घोषित नहीं की गई है। अमेठी के डीआईओ उदय प्रकाश मिश्र ने बताया कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से अभी तक TGT व पीजीटी की कोई भी परीक्षा तिथि निर्धारित नहीं है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा TGT PGT की परीक्षा तिथि निर्धारित किए जाने के बाद चयन बोर्ड स्वयं इसकी घोषणा करेगा। इस बीच प्रयागराज में माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सचिव ने स्पष्ट किया कि अगस्त में परीक्षा की बात भ्रामक है। उनका कहना है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के संबंध में कोई भी जानकारी बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट से ही ली जा सकती है। तो बिल्कुल ये आप मानकर चलें exam आपका अगस्त में नहीं होने वाला है और सितंबर में भी परीक्षा होने की संभावनाएं नहीं है। जो exam आपके होने की प्रबल संभावना है वो है अक्टूबर या फिर नवंबर। तो अक्टूबर लास्ट या नवंबर में आपके exam कराए जाने की तैयारी है। आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। किसी भी भ्रामक खबर, वायरल न्यूज़ के चक्कर में आप अपना समय नष्ट ना करें। बात करते हैं दोस्तों सीटेट 2022 आवेदन तिथि को लेकर। तो 14 जुलाई को ही सीबीएसई ने ये नोटिस जारी करके बता दिया था कि exam सीटेट का अगला दिसंबर में देखने को मिलेगा। ये exam ऑनलाइन होगा, लेकिन इसमें ये नहीं बताया गया था कि कब से आवेदन शुरू होंगे और परीक्षा किस तारीख से शुरू होगी। दिसंबर में होगा ये तो बता दिया गया था, लेकिन किस डेट से आवेदन होंगे ये सारी चीज़ें नहीं बताई गई थी। फॉर्म भरने की फ़ी वगैरह सब कुछ आ गई है। तो इसका दोस्तों अभी डिटेल्ड नोटिफिकेशन जारी होना है और अभ्यर्थियों की अभी जल्द ही मुलाकात हुई थी सीबीएसई के अधिकारियों से और वहाँ से जानकारी प्राप्त हुई है कि जुलाई लास्ट तक आपके आवेदन शुरू होने जा रहे हैं। तो आप लोग दोस्तों बिल्कुल निश्चिंत रहें, परेशान ना हो, अपनी परीक्षा की तैयारी करिए। जुलाई लास्ट में यानी इसी सप्ताह आपके आवेदन शुरू होने जा रहे हैं और यदि कुछ इसमें डिले भी हुआ तो अगस्त में तो आपके आवेदन हो ही जाएंगे। तो थोड़ा सा वेट करें, बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन इसका जारी होने जा रहा है। अगस्त पूरा एक महीना आपका आवेदन होगा, दिसंबर में आपका exam होना है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो हमारे लिए है दिसंबर में परीक्षा का होना। आवेदन 10 दिन लेट से भी क्यों ना शुरू हो, आपको परीक्षा की तिथि पता चल गई है तो आपको इसके हिसाब से अपनी तैयारी करनी है। ऑनलाइन ही exam होगा तो इसका भी आपको ध्यान रखना है और ऑनलाइन exam देने का थोड़ा सा प्रैक्टिस आपको ज़रूर करना है। एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है exam देने से संबंधित, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपकी बहुत ही बेहतरीन प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको सारी जानकारी मिल जाएगी ऑनलाइन exam के संबंध में। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है ऑनलाइन आवेदन के संबंध में। ऑनलाइन आवेदन भरने में गलती को मानवीय भूल मानने से कोर्ट ने इनकार कर दिया। हालांकि ये मामला उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का है, लेकिन कोर्ट ने फॉर्म भरने की गलती को मानवीय भूल मानने से इनकार किया है, तो ये किसी भी भर्ती के साथ हो सकता है। तो आपको अपना आवेदन बहुत ही सावधानी से भरना है। इस समय पेट 2022 का आवेदन हो रहा है, इसमें आप सावधानी बरतिए। TGT PGT के आवेदन तो समाप्त हो चुके हैं और सी टेट का आवेदन अब शुरू होने जा रहा है, तो बहुत ही सावधानी से सही तरीके से अपने डिटेल्स को भरिए, क्योंकि कोर्ट ने मानवीय भूल मानने से इनकार कर दिया है। उनहत्तर हज़ार के अभ्यर्थियों को तगड़ा झटका लगा है जिनके फॉर्म में गलती हो गई थी। बोर्ड गलती करे, चयन बोर्ड गलती करे, सीबीएसई गलती करे या पीएनपी गलती करे, इसमें कोई समस्या नहीं है। उनसे पेपर गलत हो जाए, आंसर की गलत हो जाए, पेपर लीक हो जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन छात्र यदि एक छोटी सी गलती अपने फॉर्म में कर देता है तो फिर समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो आपको दोस्तों अपने फॉर्म को बड़े ही सावधानी से भरना है। तो ये थी दोस्तों आज के वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.